हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Yamaha की Aerox 155 के बारे में। मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा, तो जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन दबाना ना भूले, ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके लुक के बारे में। तो दोस्तों आपको फ्रंट और रियर में ट्विन एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलेगा। दोस्तों फ्रंट से दिखने में ये काफ़ी आक्रामक नजर आ रहा है और ऊपर की तरफ दिया गया छोटा सा विंड शील्ड इसे काफ़ी स्पोर्टी भी बनाता है, जैसे आपने FZ series की बाइक्स में देखा होगा। दोस्तों इस scooter में आपको कुछ झलक बाइक की भी दिखने को मिलेगी, जो कि इस scooter को फुली स्टाइलिश और स्पोर्टी बनता है। Features की बात करें तो दोस्तों Aerox 155 में आपको पोजीशनिंग लैंप के साथ एक एलईडी हेडलाइट, एक एलईडी टेल लैंप और मोबाइल चार्ज करने के लिए एक फ्रंट पावर सॉकेट, एक मल्टीफंक्शन की और एक एक्सटेंडेड फ्यूल ले दिया गया है। इसमें अंडर सीट स्टोरेज आपको 24 लीटर मिलता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। तो आपको Yamaha Aerox में अब A20 ईंधन अनुकूल इंजन मिलेगा। साथ ही में दोस्तों इस बार Aerox 155 में VVA यानी कि वेरिएबल वॉल्व एक्चुएशन से लेस एक पाँच पाँच cc का ब्लू कोर इंजन मिल जाएगा। और इस इंजन में आपको 8000 आरपीएम पर 14.8 bhp और 6500 आरपीएम पर 13.9 Nm का पीक Torque जनरेट करके देता है। अगर इसकी टॉप स्पीड की बात करें तो दोस्तों आपको 110 किलोमीटर से ज़्यादा देखने को मिलेगी। वहीं अगर ब्रेकिंग की बात करें तो दोस्तों फ्रंट में आपको 230 मिलीमीटर की Disc के साथ ABS और रियर में 130 मिलीमीटर का ड्रम ब्रेक मिलता है, जो कि अच्छी खासी स्टॉपिंग पावर तो देता है। लेकिन अगर ट्विन Disc ब्रेक का सेटअप होता तो दोस्तों और ज़्यादा बढ़िया आपको ब्रेकिंग परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती। Mileage की बात करें तो दोस्तों आपको 40 के आसपास की Mileage मिलने वाली है। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी कीमत के बारे तो आपको ये Yamaha का scooter थोड़ा महंगा मिलने वाला है। दोस्तों इसकी एक्स शोरूम प्राइस करीबन एक लाख बयालीस हज़ार है, जो कि थोड़ी ज़्यादा लगती है। अब आप ही लोग बताएं कि आपको क्या लगता है, ये scooter प्राइस के हिसाब से सही है या फिर थोड़ा महंगा है। कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन जरूर बताएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।